हावरुफिक्स वान प्लस नाइन और सेल्फी केमरा नोड वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर है अब सभी का तिक राच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है केमरा के इस प्रॉब्लम को सॉल्फ कैसे कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं आपके केमरा पे तो आपको क्या सॉलुशन करना चाहिए कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्फ होगा यह मैं आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ ठीक है तो उसक सबस्क्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेंसेज कर सकते हैं चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तों अगर आपको प्रॉब्लम हा रहा है केमरा की उपर में तो आपको सबसे पहले क्या करना है आप दोस्तों जाएए अपने मोबाइल पर पहले मोबाइल को रिश्टार्ट कीजिए रिसेन बटन पर क्लिक कीजिए और यह यानि कि आपके रिसेन्ट एप को क्लोज करना है उसके बाद दोस्तों आपको जाना है सेटिंग स्क्रॉल डाउन कीजिए और एपस और नौटिफिक्शन पर जाएए सी ओल एपस पर क्लिक करें ठीक है और यहाँ पर फाइंड आउट कर लीजिए अपना कैमरा और उसके बाद जाए इस्टोरेचन केश क्लियर उस्तेरेच पर क्लिक करके ओके कर दीजिए ओके करने के बाद दोस्तों आपको बेक करना है make sure सारे permission इसका enabled रहे और उसके बाद दुबारा से चेक करके देखे कि problem solved हुआ है या नहीं हुआ है अगर problem solve हो जाता है तो ठीक है लेकिन by any chance अगर आपको अभी भी problem आ रहा है तो mobile को safe mode पे reboot करें उसके लिए आपको power button को press and hold करके रखना है power of के button पे दो सेकेंट टेप करके रखना है ठीक है क्लिक करके रखना है और ok कर देना है ok करने के बाद mobile reboot हो जाएगा safe mode पे safe mode पे reboot करने के बाद दुबारा से चेक करके देखे अगर problem solve हो जाता है तो अच्छी वाद है अगर आपको अभी problem आ रहा है तो जाए सेटिंग स्क्रॉल डाउन करके सिस्टेम पर जाएए और मोबाइल सोफ्वेर को अपडेट करें ठीक है अगर मोबाइल सोफ्वेर अपडेट नहीं है तो आपको क्या करना है प्लेश्टोर में जाएए कोई भी केमरा एप जो है आप डाउनलोड करके उसको यूज़ कीजिए थोड़े देंट के लिए जब अपडेट आजाएगा सोफ्वेर का तब अपडेट कर लेना तो प्रॉल्लम सोल्फ हो जाएगा ठीक है तो यह सारे सोलूशन अभी हाप को फेक्टुरी डेटा रिसका रिसेट कर दीजिए ठीक है जैसी मोबाइल आपका फेक्टुरी डेटा रिसेट हो जाएगा आपको प्रॉब्लम सोल्फ हो जाएगा तो बस दूस्तों यही ता इसके लिए सोलुशन तो यहां पर दोस्तों मुझा नहीं लगता कि आपको फे झाल